जय हिंद स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर संजय कुमार आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल Yatharth Classes पे हार्दिक स्वागत करता हूं। तो पिछले क्लासेस में हम लोगों ने न्यूट्रिशन इन एनिमल्स के बारे में देखा था। तो उसमें हमने जो न्यूट्रिशन इन एनिमल्स है उसमें न्यूट्रिशन इन ह्यूमन और ह्यूमन के न्यूट्रिशन में यानी पूरे डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में हमने बात किया था। तो डाइजेस्टिव सिस्टम में हमने दो ग्रुप डिवाइड कर दिया था, एक तो डाइजेस्टिव जो ऑर्गन्स हैं उनको अलग कर दिया था, दूसरा था जो Digestive Glands हैं उनको हमने अलग किया था, यानी कि Alimentary Canal और Digestive Glands जो हैं उनको अलग अलग कर दिया था। हमने डाइजेस्टिव ऑर्गन यानी Alimentary Canal के बारे में हमने पढ़ लिया था। अब हम लोग Digestive Gland के बारे में पढ़ेंगे। जितने भी Digestive Gland पाए जा रहे हैं हमारे बॉडी के अंदर उनके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो जो Digestive Glands हैं वो कहाँ कहाँ पे पाए जा रहे हैं और कौन कौन से हैं। बेसिकली हमको जो है यहाँ पे पांच Digestive Glands के बारे में पढ़ना है। पहला जो Digestive Gland है वो आपका है Salivary Gland, दूसरा Gastric Gland, तीसरा Liver, चौथा Pancreas और पांचवा जो है वो Intestinal Gland है। अब इनकी लोकेशन हम लोग देख लेते हैं। जो Salivary Gland है यहाँ पे देखिए, एक Salivary Gland यहाँ पे ये दिखाई दे रही है, ये इतनी बड़ी Salivary Gland यहाँ पे दिखाई दे रही है। उसके साथ साथ यहाँ पे दो और Salivary Glands दिखाई दे रही हैं। तो ये जो Salivary Gland है यानी कि हमारे Mouth में पाई जा रही हैं। अब Gastric Gland की बात करते हैं तो Gastric Gland जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि वो हमारे Stomach के अंदर ही पाया जाएगा, जो Stomach होगा हमारा वहां पे पाया जाएगा। तीसरा जो है वो Liver है। Liver हम ये देख रहे हैं ब्राउन कलर का यहाँ पे एक बहुत बड़ा ऑर्गन यहाँ पे लगा हुआ है एक ट्रायंगुलर शेप का, ये जो है हमारा Liver है। उसके नीचे येलोइश कलर का एक देख रहे हैं हम लीफ लाइक स्ट्रक्चर बहुत लंबी सी इस तरह से बनी हुई है जो Stomach के पीछे है, वो है Pancreas. और इंटेस्टाइन में पाए जाने वाला जो ग्लैंड्स होता है उसको हम Intestinal Gland कहते हैं। अब एक एक करके हम इन ग्लैंड्स के बारे में पढ़ेंगे और ये ग्लैंड्स कौन-कौन से एंजाइम का सिक्रीशन करते हैं वो चीज हम यहाँ पे अब देखेंगे। पहले हम लोग देखते हैं Salivary Gland के बारे में। तो Salivary Gland में हम क्या-क्या इंपॉर्टेंट है उन चीजों को हम यहाँ पे देखते हुए चलेंगे और साथ ही साथ उसको नोट करते हुए चलेंगे। तो Salivary Gland जो है ये हमारे Mouth में पाया जाता है, ये तीन पेयर में होते हैं। अब इसमें जो है तीन तीन Salivary Gland जो है वो पाए जाएंगे, तो यहाँ पे थ्री पेयर्स पाए जाएंगे। तो ये Salivary Gland क्या करता है, इट प्रोड्यूस सलाइवा। सलाइवा क्या चीज है? सलाइवा जो है एक वाटरी कंटेंट है, वाटर की तरह निकलने वाला कंटेंट है, जिसके अंदर कुछ एंजाइम्स और जो है, आ, कुछ इसमें लाइसोजाइम भी पाए जाते हैं।
और इसका काम क्या है? इसका काम जो है वो है केमिकल डाइजेशन का। जो ह्यूमन है उसके अंदर three pairs of salivary glands पाए जाते हैं, थ्री पेयर Salivary Gland पाए जाते हैं। This salivary glands secrete enzyme called salivary amylase. इसमें जो एंजाइम सिक्रीट होता है उसको हम कहेंगे सैलिवरी एमाइलेज या टाइलिन। एंजाइम का नाम आप लिख लीजिए, Salivary Gland से जो कौन सा एंजाइम निकल रहा है, सैलिवरी एमाइलेज, जिसे हम टाइलिन भी कहते हैं। It helps in digestion of starch, यानी ये जो एमाइलेज निकल रहा है, ये सैलिवरी एमाइलेज जो निकल रहा है वो स्टार्च के डाइजेशन में यहाँ पे हेल्प कर रहा है। अब वो तीन ग्लैंड्स कौन कौन सी हैं? पहला है पैरोटिड ग्लैंड, ये सबसे बड़ा ग्लैंड है, लार्जेस्ट ग्लैंड है। ये देखिए यहाँ पे जो प्रेजेंट है हमारे कान के पास और चिक के पास जो है, ये सबसे बड़ा जो ग्लैंड है ये है आपका पैरोटिड ग्लैंड। अब इसी पैरोटिड ग्लैंड में कभी-कभी क्या होता है, वायरल इन्फेक्शन हो जाता है। जब वायरल इन्फेक्शन हो जाता है तो हमको एक डिजीज हो जाती है, मम्प्स डिजीज। बच्चे का जो गलसुआ जिसको हम बोलते हैं, गलसुआ हो जाता है, गाल सूज जाता है, ठीक है, बहुत पेन होता है। तो इसी Salivary Gland में क्या होता है कि जो है वायरल इन्फेक्शन होने की वजह से ऐसा होता है। दूसरा आता है हमारा सब मैक्सिलरी ग्लैंड या सब मैंडिबुलर ग्लैंड। अब ये जो सब मैक्सिलरी या सब मैंडिबुलर ग्लैंड है ये पाया जा रहा है यहाँ पे नीचे। यहाँ पे देखिए जो हमारा ये जो ये दांत जो हमारे पाए जाते हैं उसके बगल जौ के किनारे ये पाया जा रहा है, यहाँ पे पाया जा रहा है, तो इसे हम कहेंगे सब मैंडिबुलर ग्लैंड। और तीसरा जो है आपका है सब लिंगुअल ग्लैंड है। ये सब लिंगुअल ग्लैंड हमारे टंग के जस्ट नीचे ये पाया जाएगा, टंग के नीचे पाया जाएगा, ये कहलाएगा सब लिंगुअल। और ये स्मॉलेस्ट ग्लैंड है, सबसे छोटा ग्लैंड है ये। लेकिन सबसे ज्यादा जो सलाइवा का सिक्रीशन किया जाता है वो सब मैक्सिलरी ग्लैंड से किया जाता है। पैरोटिड सबसे बड़ा है लेकिन यहाँ सबसे ज्यादा सलाइवा का सिक्रीशन नहीं किया जाता है, सबसे ज्यादा सलाइवा का सिक्रीशन किया जाता है सब मैक्सिलरी ग्लैंड के द्वारा। तो इसमें हमको नोट क्या करना है, सलाइवा Salivary Gland कितने होते हैं, थ्री पेयर्स होते हैं, ठीक है। पहला है पैरोटिड है, दूसरा सब मैक्सिलरी है, तीसरा सबलिंगुअल है। सलाइवा में कौन सा एंजाइम पाया जाता है, सलाइवा में एमाइलेज एंजाइम पाया जाता है। ये काम क्या करता है, ये स्टार्च का डाइजेशन करता है। ये इतना क्लियर हो गया, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं हम लोग। दूसरा आता है हमारा Gastric Gland. Gastric Gland मतलब है कि ये जो है पाया जा रहा है हमारे Stomach के अंदर ही पाया जा रहा है, और Stomach में कुछ स्पेशल टाइप की सेल्स होती हैं, वही ये जो है एंजाइम का सिक्रीशन, हार्मोन्स का सिक्रीशन, एंजाइम और हार्मोन्स का सिक्रीशन यहाँ पे होता है। तो ये प्रेजेंट होगा Stomach में प्रेजेंट होगा, यानी gastric gland. They secrete hydrochloric acid, HCl का सिक्रीशन यहाँ पे होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, HCl का सिक्रीशन यहाँ पे होता है। प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स, बहुत सारे इसमें प्रोटीन डाइजेस्टिंग एंजाइम्स भी निकलते हैं यहाँ से, और साथ ही साथ में यहाँ पे ढेर सारा म्यूकस भी निकलता है। अब this present in the mucosa of the stomach, stomach का जो म्यूकोसा का वॉल है, हमने पढ़ा था जब वॉल हम देख रहे थे तो Stomach देख रहे थे तो म्यूकोसा जो वॉल होती है, सबसे अंदर वाली जो वॉल होती है वहीं पे प्रेजेंट होते हैं। दीज आर थ्री टाइप्स, तीन तरह के होंगे। पहला होगा कार्डियक ग्लैंड, जो कार्डियक रीजन में पाया जाएगा उसे कार्डियक ग्लैंड, ये म्यूकस का सिक्रीशन करती है, देख लीजिए इंपॉर्टेंट है, ये म्यूकस का सिक्रीशन। दूसरा है पाइलोरिक ग्लैंड, यहाँ पे जो ग्लैंड पाई जाएंगी इन ग्लैंड को हम पाइलोरिक ग्लैंड, और ये भी म्यूकस का सिक्रीशन करेंगे। तीसरा जो है वो फंडिक ग्लैंड है, बहुत इंपॉर्टेंट फंडिक ग्लैंड है। ये ग्लैंड जो है यहाँ पे पांच तरह की सेल्स, हमने यहाँ बताया था आपको फंडिक ग्लैंड यहाँ पे पाया जाएगा, तो फंडिक रीजन है ये, तो इसी रीजन में फंडिक ग्लैंड भी पाए जाएंगे और यहाँ पे पांच तरह की सेल्स पाई जाएंगी। ये पांचों सेल्स का नाम नोट कर लीजिए, उनसे क्या सिक्रेट होता है ये भी नोट कर लीजिए। देखिए पहला जो सेल है वो है पेप्टिक या जाइमोजन सेल, इससे निकलता है पेप्सिनोजन और प्रोरेनिन। पेप्सिनोजन जो है वो प्रोटीन का डाइजेशन करता है और प्रोरेनिन जो है ये भी प्रोटीन का ही डाइजेशन करता है, लेकिन मिल्क में पाए जाने वाले प्रोटीन का डाइजेशन करता है। मिल्क में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? केसीन प्रोटीन पाया जाता है। तो उस केसीन प्रोटीन का डाइजेशन जो होता है वो प्रोरेनिन के द्वारा होता है। और उसके बाद आता है oxyntic cell. Oxyntic cell secrete करती है HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सिक्रीशन ऑक्सेंटिक सेल्स करती है। तीसरी होती है cells goblet cells. Goblet cells जहां भी नाम आए आप ये समझ लीजिए कि ये म्यूकस का सिक्रीशन कर रही है। जितनी भी गॉबलेट सेल्स होती हैं जहां भी पाई जाती हैं ये सब म्यूकस का सिक्रीशन करती हैं। चौथा जो है बहुत इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए नहीं है, ये नीट के बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट होता है, जो मेडिकल की तैयारी कर रहे होते हैं बच्चे उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये पूछा जाता है। अर्जेंटाफिन सेल्स, ये अर्जेंटाफिन सेल्स जो हैं वो प्रोड्यूस करती हैं सीरोटोनिन, सोमैटोस्टैटिन और हिस्टामिन। ये तीनों केमिकल हैं, ये आप लोगों के काम का नहीं अभी है, खैर हम लोग इसको कभी अलग से डिस्कस करेंगे। उसके बाद है जी सेल, ये store secrete and store hormone. अभी तक हमने क्या पढ़ा था? एंजाइम पढ़ा था, एंजाइम का सिक्रीशन देख रहा था, देख रहे थे। अब यहाँ पे हार्मोन है, हार्मोन और एंजाइम में अंतर होता है। तो ये हार्मोन का सिक्रीशन करती है, कौन से हार्मोन का? गैस्ट्रिन हार्मोन का सिक्रीशन करती है। इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। आपके लिए ये दो चीजें जो हैं अभी बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इसको आप जाने रहिए, सिर्फ इतना जाने रहिए कि अर्जेंटाफिन सेल्स जो हैं वो सीरोटोनिन, सोमैटोस्टैटिन और हिस्टामिन का सिक्रीशन करती हैं, जबकि जी सेल्स जो होती हैं वो सिक्रीट और स्टोर दोनों करती हैं। एक हार्मोन गैस्ट्रिन हार्मोन है, इसका सिक्रीशन और स्टोरेज करती है। अब देख लेते हैं जो फोल्ड पाया जा रहा था Stomach के अंदर, जो फोल्ड पाया जा रहा था उस फोल्ड में यहाँ पे जो लेयर आप देख रहे हैं तमाम तरह की सेल्स पाई जा रही हैं। अब उन्हीं सेल्स के बारे में देख लेते हैं कि ये सरफेस म्यूकोसा सेल है, म्यूकस सिक्रीट कर रही हैं। ये नेक सेल्स हैं, म्यूकोसा नेक सेल, ये भी म्यूकस सिक्रीट कर रही हैं। ये पेरिएटल सेल्स हैं, ये जो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड सिक्रीट कर रही हैं, पेरिएटल सेल या ऑक्जेंटिक सेल्स उसी को नाम देते हैं। चीफ सेल्स हैं, ये चीफ सेल्स जो है पेप्सिनोजन और गैस्ट्रिक लाइपेज का सिक्रीशन करती हैं। और जी सेल्स जो हैं वो आपके गैस्ट्रिन हार्मोन का सिक्रीशन कर रही हैं। ठीक है, तो फिगर भी बना लीजिएगा अगर जो आपको अच्छा लगे, फिगर फिगर भी अच्छा बना लीजिएगा। उसके बाद आता है Liver, बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। Liver जो है, Liver के बारे में आता है, Liver कौन सा क्या चीज प्रोड्यूस करता है और कहाँ हेल्प करता है, इसका फंक्शन क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसको आप लोग पूरी तरह से लिखिएगा, नोट कीजिएगा। तो हम लोग पढ़ते हैं। तो Liver जो होता है, जो हमारे बॉडी में Liver होता है, यहाँ पे है तो ये चार लोब का, लेकिन यहाँ पे हम आपको दो लोब बता रहे हैं कि टू लोब्स यहाँ पे पाया जा रहा है। एक राइट लोब होगा और एक लेफ्ट लोब होगा Liver का। अब राइट लोब के नीचे जो होगा, ये जो राइट लोब है इसके नीचे पाया जाएगा जो ग्रीन कलर का दिखाई दे रहा है, ये पीछे चूंकि पाया जा रहा है, इसे हम कहेंगे गाल ब्लैडर। ये क्या चीज है? गाल ब्लैडर है। ठीक है, अब ये गाल ब्लैडर क्या करता है? Temporarily store bile juice, bile juice का ये टेम्पोरली स्टोरेज करता है। लेकिन बाइल जूस बन कहाँ से रहा है? बन रहा है आपके Liver में, फॉर्मेशन हो रहा है Liver में, स्टोरेज हो रहा है कहाँ पे? गाल ब्लैडर में। दूसरी चीज है कि जो Liver हमारा है वो लार्जेस्ट ग्लैंड है, ये लार्जेस्ट ग्लैंड है और secrete bile in the small intestine. ये बाइल को सिक्रीट करता है, यानी बाइल जो है ये बना रहा है, बाइल सिक्रीट कर रहा है और Small Intestine यानी ये जो डिओडिनम वाला पार्ट है इसी पार्ट में ये सिक्रीट करेगा। लेकिन अगर सिक्रीशन अभी नहीं होना है तो क्या कर लिया जाएगा, बन तो रहा है लगातार, तो ये जो है गाल ब्लैडर में टेम्परेरी रूप से स्टोर कर लिया जाएगा। जब इसकी आवश्यकता होगी तो तुरंत यहां से गाल ब्लैडर से निकाल करके सिक्रीट कर दिया जाएगा। Bile juice contain no enzyme, ध्यान रखिएगा ये किसी भी तरह का एंजाइम नहीं प्रोड्यूस करता है, एंजाइम नहीं प्रोड्यूस करता है, इसको नोट कर लीजिएगा, किसी भी तरह का एंजाइम नहीं प्रोड्यूस करता। और जो बाइल जूस है ये भी कोई एंजाइम नहीं है, ये एंजाइम नहीं है, बाइल जूस एंजाइम नहीं है, किसी भी तरह का डाइजेशन नहीं कर रहा है, लेकिन ये डाइजेशन में हेल्प करता है। तो Bile juice contain no enzyme but possess the bile salt. इसमें क्या क्या मिलता है? Bile salt and bile pigment. तो बाइल पिगमेंट में कौन कौन से हैं? बिलीरुबिन और बिलीवर्डीन। बिलीरुबिन जो है वो येलो कलर का होता है और बिलीवर्डीन जो है वो ग्रीन कलर का होता है। जैसे इसी बिलीरुबिन के कारण जो है हमारा फीसस जो होता है, जो हमारा लेट्रिन होता है, वो कैसा होता है? येलो कलर का होता है, इसी बिलीरुबिन के कारण होता है। तो बाइल जो होता है वो कैसा होता है? वो एल्कलाइन होता है। एल्कलाइन का मतलब होता क्या है कि क्षारीय होता है। क्षारीय का मतलब क्या हो गया कि जिसका पीएच जो है, जिस भी चीज का पीएच सेवन से ज्यादा है, सेवन से ग्रेटर है, तो सेवन से ज्यादा है तो वो कैसा होगा? एल्कलाइन होगा। अभी हम देख रहे थे Stomach में कैसा था? HCl। HCl कैसा होता है? एसिडिक होता है, और वहां से एसिडिक भोजन बना और जब उसके बाद डिओडिनम में आएगा भोजन तो अब उसको एल्कलाइन मीडियम चाहिए होगा। एल्कलाइन मीडियम क्यों चाहिए होगा? क्योंकि अब जो एंजाइम काम करेंगे, एंजाइम जो डाइजेशन का काम करेंगे, वो एंजाइम्स सिर्फ एल्कलाइन मीडियम में ही काम कर सकते हैं। तो ये बाइल जूस क्या काम कर रहा है? जो एसिड, एसिडिक, एसिडिक जो फूड है हमारे बॉडी के अंदर, हमारे Stomach के अंदर, वो जब हमारे डिओडिनम में आता है तो उसको ये एल्कलाइन कर देता है। ठीक है, तो ये कैसा है? एल्कलाइन नेचर में है। अब हम देख लेते हैं function of liver. Function of liver बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है बोर्ड परीक्षा में, तो इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा। पहला जो है वो formation of glucose from the excess organic acid. Organic acid मतलब जैसे लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड जो है वो एक ऑर्गेनिक एसिड है। तो एक्सेस अमाउंट में अगर जो लैक्टिक, लैक्टिक एसिड बन गया है हमारे बॉडी के अंदर, तो उसको जो है ग्लूकोज में ये कन्वर्ट कर देता है। ये काम हमारे Liver का होता है। Storage of vitamin A, D, E, B twelve, इतने जो विटामिन हैं इनका स्टोरेज करता है, जबकि विटामिन ए की सिंथेसिस भी करता है। कैरोटीन, कैरोटीन से विटामिन ए की सिंथेसिस भी करता है। Secretion of blood anticoagulant, blood anticoagulant, coagulant का मतलब होता है जो थक्का बना दे, ब्लड का जो थक्का बना दे वो हो गया। और एंटीकोगुलेंट का मतलब क्या हुआ? जो थक्का ना बनने दे, ब्लड का थक्का या ब्लड कोगुलेट ना होने दे, उसे हम कहेंगे एंटीकोगुलेंट। तो ये बनाता क्या है? Secretion of blood anticoagulant heparin. Heparin नाम का एक केमिकल बनाता है जो कैसा होता है? एंटीकोगुलेंट होता है। दूसरा इसका काम है सिंथेसिस ऑफ ब्लड और प्लाज्मा प्रोटीन्स।
ये ब्लड की भी सिंथेसिस करता है, लेकिन एम्ब्रियोनिक स्टेज में यहाँ पे आरबीसी का भी जो हीमोग्लोबिन है, एचबी है, हीमोग्लोबिन है, ये एम्ब्रियोनिक स्टेज में फॉर्मेशन भी करता है। और प्लाज्मा प्रोटीन, प्लाज्मा जो हमारा ब्लड है, ब्लड के अंदर जो प्लाज्मा है, उस प्लाज्मा में पाए जाने वाले कुछ प्रोटीन का भी फॉर्मेशन करता है, सिंथेसिस करता है। उन प्रोटीन्स का नाम आप लिख लीजिएगा, फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन, ये दो हैं। जब हम लोग अगले चैप्टर में जब ट्रांसपोर्ट पढ़ेंगे, ट्रांसपोर्ट में ब्लड हम लोग जब देखेंगे, ब्लड का ट्रांसपोर्ट कैसे हो रहा है, तो वहां पे हमको एक बार पढ़ना पड़ेगा ब्लड क्लॉटिंग। तो ब्लड क्लॉटिंग में ये फाइब्रिनोजन और प्रोथ्रोम्बिन का काम आएगा, तो उसी को हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। उसके बाद है सिक्रीशन ऑफ बाइल, बाइल का सिक्रीशन करना, बाइल का काम अभी हमने देख भी लिया है। डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ हार्मफुल केमिकल्स, तो ये जैसे हम लोग खाना खा रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें बाहर की चीज़ें भी खाते हैं, तो उसमें बहुत सारे टॉक्सिक केमिकल्स भी होते हैं। तो उन टॉक्सिक केमिकल्स को डिटॉक्सिफाई करना, टॉक्सिक का मतलब तो जहरीला केमिकल होता है, जो एक अगर जो ज़्यादा अमाउंट में हमारे बॉडी के अंदर एक्युमुलेट हो जाए, जो है इकट्ठा हो जाए, तो वो हमारे लिए जहरीला हो जाएगा। तो जो केमिकल्स हम खाते हैं उनका ये डिटॉक्सिफिकेशन भी करता है। कौन? Liver. Liver में स्पेशल टाइप्स के जो हैं एंजाइम्स पाए जाते हैं, ये एंजाइम्स जो हैं उन केमिकल को डिटॉक्सिफाई करते हैं। उसके बाद है एलिमिनेशन ऑफ पैथोजेंस, जो पैथोजेंस बैक्टीरिया वायरस अगर जो या फॉरेन पार्टिकल कोई अंदर आ गया हमारे बॉडी के अंदर, तो उनको ये फैगोसाइटिक सेल्स के द्वारा खा लिया जाता है। और इन फैगोसाइटिक, फैगोसाइटिक का मतलब क्या होता है, जब सेल के द्वारा किसी भी पार्टिकुलेट मैटर को खाया जाए, याद रखिए सेल के द्वारा किसी पार्टिकुलेट मैटर को खा लिया जाए उसे हम कहते हैं फैगोसाइट। तो फैगोसाइटिक सेल्स यानी वो फैगोसाइटोसिस करने वाली जो सेल्स होती हैं उन्हें हम यहाँ पे कुफर सेल्स कहते हैं। और यही सेल्स क्या करती हैं, जो पैथोजन यानी बैक्टीरिया वायरस या फॉरेन एलिमेंट्स, तो फॉरेन पार्टिकल कोई भी चीज आ रही है बाहर की, उसे ये कुफर सेल्स जो हैं वो इनगल्फ कर लेती हैं, खा लेती हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके छह जो फंक्शन है तो Liver के, इन Liver के छह फंक्शन को आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा और याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, बोर्ड में अक्सर पूछा जाता है ये। उसके बाद हम आते हैं Pancreas. अभी हमने देखा था कि हमारा जो ये जो Pancreas था येलोइश कलर का जो दिख रहा है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक इसकी जो बाउंड्री हमको दिख रही है, येलोइश कलर का लीफ लाइक स्ट्रक्चर हमको जो दिख रहा है, ये Pancreas है एक्चुअल में। इसको जब हमने देखा था वहां पे, जो है Stomach के पीछे था, Stomach के पीछे जो है छुपा हुआ था। तो इस ये जो Pancreas है ये कैसा होता है, ये lie parallel and below the stomach, parallel और बिलो Stomach, Stomach के बिलो होता है। It secrete pancreatic juice, इससे जो है पैंक्रियाटिक जूस सिक्रीट होता है और Small Intestine में जाता है। और ये पैंक्रियाटिक जूस जो है उसमें कई तरह के जो है एंजाइम्स पाए जाते हैं, कई तरह के एंजाइम्स पाए जाते हैं। वो कौन-कौन से एंजाइम्स हैं तो आप लोग इनको नोट कर लीजिए। देखिए ट्रिप्सिन, पैंक्रियाटिक एमाइलेज और लाइपेज, तीन एंजाइम आप लोग मोस्टली नोट कर लीजिए। ट्रिप्सिन है, एमाइलेज है और लाइपेज है। इसका शॉर्ट फॉर्म हमने बना दिया हुआ है टाल, ठीक है, यानी Pancreas से निकलने वाला जो एंजाइम है वो टाल है। टाल का मतलब क्या होगा, टी से ट्रिप्सिन हो गया, ए से एमाइलेज हो गया और एल से लाइपेज हो गया। ट्रिप्सिन जो है प्रोटीन को तोड़ता है, एमाइलेज आपका स्टार्च को तोड़ता है और लाइपेज जो है वो फैट को डाइजेस्ट करता है। अब बिसाइड दीज एंजाइम्स, ठीक है, ये जो एंजाइम्स हैं इन एंजाइम्स के अलावा जो है ये कुछ हार्मोन्स भी सिक्रीट करता है, जैसे इंसुलिन एंड ग्लूकागन। ये बहुत ही फेमस जो है हार्मोन्स हैं। जैसे इंसुलिन, इंसुलिन हार्मोन हम लोग बहुत सुनते हैं, नाम जानते हैं। हम जान रहे हैं कि हमारे घर में हमारे दादाजी, हमारे माताजी, कोई ना कोई जो है डायबिटीज का पेशेंट आज के समय में सबके घर में कोई ना कोई तो होता ही है। तो हमको अगर जो बहुत ज़्यादा डायबिटिक कंडीशन है तो हमको इंसुलिन देना होता है। तो डायबिटीज को कभी हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे, देखेंगे, लेकिन यहाँ पे देखिए उसी इंसुलिन की कमी की वजह से डायबिटीज होता है। तो ये जो Pancreas है, इसी Pancreas से इंसुलिन का फॉर्मेशन होता है और ग्लूकागान का फॉर्मेशन होता है। तो ये अगर जो Pancreas की बात करें तो Pancreas दो तरह का काम कर रहा है, exocrine as well as endocrine. तो एक्सोक्राइन होते हैं ज्यादातर वो एंजाइम का सिक्रीशन करते हैं और जो इंडोक्राइन होते हैं वो हार्मोन का सिक्रीशन करते हैं। तो Pancreas देखिए दोनों सिक्रीशन कर रहा है, एंजाइम भी कर रहा है और हार्मोन भी कर रहा है, तो इसीलिए इसको हम क्या कहेंगे मिक्सोक्राइन। इसीलिए इसको एक नया नाम देंगे हम लोग मिक्सोक्राइन, यानी इंडोक्राइन और एक्सोक्राइन दोनों है, तो इसीलिए इसका नाम हम मिक्सोक्राइन ग्लैंड रखेंगे। क्लियर? अच्छा, उसके बाद है both bile and pancreatic juice are released into duodenum by a common common duct. ये जो अभी हमने देखा कि बाइल जूस, ये देखिए बाइल जूस जो आ रहा है, बाइल जूस और ये जो पैंक्रियाटिक जूस है, ये दोनों एक कॉमन डक्ट, इनकी डक्ट मिल जाती है और कहाँ पे आके गिर रही है देखिए, ये गिर रही है डिओडिनम में। यहाँ ये जो डिओडिनम है इसी डिओडिनम में आकर के ये गिर रही है, तो ये कॉमन डक्ट के द्वारा ये डिओडिनम में गिरती है। Pancreas का हो गया, इसको नोट कीजिएगा।
उसके बाद हम लोग आते हैं Small Intestine या Intestinal Gland. जो इंटेस्टाइनल है ग्लैंड है वो ज़्यादा वो ज़्यादा से ज़्यादा कहाँ पाया जा रहा है? हमारे Small Intestine में। Large intestine में किसी भी ग्लैंड जैसा कोई चीज़ नहीं पाया जाता है। तो यहाँ के जो, यहाँ का जो सिक्रीशन है, Small Intestine का स्ट्रक्चर हमने देखा था, ये पिछली बार ही हमने देख लिया था कैसे बना हुआ है। तो इंटेस्टाइनल जूस का सिक्रीशन करती हैं, यहाँ पे जो पाई जाने वाली सेल्स हैं वो किसका सिक्रीशन करती हैं? इंटेस्टाइनल जूस का। इसी का एक दूसरा नाम है सकस इंट्रिकस। इसका एक दूसरा नाम क्या है? सकस इंट्रिकस। तो सकस इंट्रिकस यहाँ पे नाम है। तो अब ये सकस इंट्रिकस में कौन कौन से एंजाइम पाए जा रहे हैं? ये सारे एंजाइम्स पाए जा रहे हैं, देख लीजिए एक बार। पेप्टाइडेज है, सुक्रेज है, माल्टेज है, लैक्टेज है, इंटेस्टाइनल लाइपेज है और न्यूक्लियोसाइडेज है। इतने सारे एंजाइम्स पाए जा रहे हैं। कुछ और भी एंजाइम्स पाए जाते हैं, हम उनको यहाँ पे नहीं डिस्कस करेंगे, लेकिन इतना जो है एंजाइम यहाँ पे पाया जा रहा है। पेप्टाइडेज जो है वो प्रोटीन को तोड़ेंगे, सुक्रेज जो है सुक्रोज को तोड़ेंगे, माल्टेज जो है माल्टोज को तोड़ेंगे, लैक्टेज जो है लैक्टोज को तोड़ेंगे, लाइपेज फैट को तोड़ेंगे और न्यूक्लियोटाइडेज जो है वो न्यूक्लियोटाइड को यहाँ पे तोड़ते हैं, जिससे डीएनए बनता है उससे हम उससे हम न्यूक्लियोटाइड कहते हैं। तो न्यूक्लियोटाइड को यहाँ पे तोड़ा जाएगा। अब हम लोग देख रहे हैं कि ये जो एंजाइम सिक्रीट हो रहे हैं, क्योंकि हमने देखा हुआ है, इस फिगर को हमने पहले ही देखा हुआ है कि ऐसे फोल्डिंग पाई जा रही है और फोल्डिंग के ऊपर भी क्या पाए जा रहे हैं, विलाई पाए जा रहे हैं। और इन विलाई को हम देखिए इनलार्ज करके यहाँ पे देख रहे हैं। उसके अंदर हम देख रहे हैं कि ये जो लैक्टियल्स हैं, लैक्ट ग्रीन कलर का जो बना हुआ वो लैक्टियल्स है, यानी फैट जब एब्जॉर्ब होगी तो इन्हीं लैक्टियल्स में एब्जॉर्ब होगी। बाकी जितना भी ग्लूकोज अमाइनो एसिड जो एब्जॉर्ब होगा वो कहाँ पे होगा, ये हमारे ब्लड के कैपिलरीज में एब्जॉर्ब होगा। ठीक है, तो अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं, एक ओवरऑल पिक्चर हम लोग देख लेते हैं कि कहाँ पे कौन सा चीज सिक्रीट हो रहा है, कौन सा एंजाइम कहाँ पे सिक्रीट हो रहा है। एक मोटे मोटे बात है यहाँ पे। तो मेनली जो जो चीजें हैं वो और उनका सबस्ट्रेट क्या है और तोड़ करके क्या बन जाता है। जैसे Mouth में अगर जो हम कहें तो Salivary Gland मौजूद है। अब इस ग्लैंड से निकलता है एमाइलेज यानी टाइलिन। अब ये तोड़ता है स्टार्च को, किसमें तोड़ देगा, शुगर में तोड़ देगा, इसको शुगर में कन्वर्ट कर देगा। Stomach के अंदर निकलता है होता है Gastric Gland. Gastric Gland में पाया जाता है पेप्सिन। पेप्सिन का मतलब है कि जो प्रोटीन को तोड़ेगा, प्रोटीन को तोड़ करके ये छोटे छोटे पेप्टोन्स और अमाइनो एसिड में कन्वर्ट कर देता है। अब Pancreas की बारी आती है तो Pancreas में ढेर सारे हैं। तो देखिए Pancreas में आएगा आपका ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन जो है वो प्रोटीन को तोड़ेगा, पेप्टोन के अंदर तोड़ेगा, ठीक है। कार्बोक्सीपेप्टाइडेज, ये पेप्टाइडेज को तोड़ेगा, अमाइनो एसिड के अंदर तोड़ेगा। अमाइलेज है, ये अमाइलेज वही काम है, स्टार्च को तोड़ेगा शुगर्स में, और लाइपेज जो है वो फैट को तोड़ेगा फैटी एसिड्स में तोड़ेगा। अब Small Intestine की बात करें तो ये Intestinal Gland यहाँ पे पाए जाएंगे और इसमें देखिए दो तरह के एंजाइम यहाँ पे दिखाया गया है। अमाइनो पेप्टाइडेज वही पेप्टाइडेज है, ये पेप्टाइड को तोड़ करके अमाइनो एसिड में कन्वर्ट कर देगा। दूसरा है माल्टेज, ये माल्टोज को जो है तोड़ करके ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देगा। तो ये एक ओवरऑल हमने एक समरी टाइप का हमने यहाँ पे बना लिया है। तो इससे हमको ये पता चल जाएगा कौन सा एंजाइम किस जगह पे सिक्रीट हो रहा है, किस ग्लैंड से सिक्रीट हो रहा है और उसका सबस्ट्रेट क्या है, यानी कि किस पे उसको काम करना है, किसको तोड़ना है और किस में तोड़ना है, ये चीजें हमको यहाँ पे पता चल जाएंगी। तो आज के लिए बस इतना ही। आगे यानी नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे कि प्रोसेस ऑफ जो डाइजेशन है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो अगर जो ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख सकें। अपने दोस्तों में ज़रूर इसको शेयर करें, जो लोग नहीं देख रहे हैं उनसे कहिए कि इसको ज़रूर देखें, क्योंकि अभी बहुत दिन लग सकता है लॉकडाउन में ही, तो पढ़ाई आपकी बर्बाद ना हो, तो इसके लिए हम लोग ये दिन रात मेहनत कर रहे हैं, ऐसा बना रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट हम लोग प्रोवाइड करें। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much. जय हिंद।